आधार कार्ड में एड्रेस अपडेट करने का कंप्लीट प्रोसेस दिखाने वाला हूँ। प्रूफ के रूप में आपके पास कोई भी एक वैलिड डॉक्यूमेंट होना चाहिए, साथ ही साथ आपके आधार कार्ड में कोई भी एक मोबाइल नंबर लिंक होना चाहिए।
अब ब्राउज़र में माई आधार सर्च करना होगा। फर्स्ट इंटरफेस आएगा माई आधार, यहाँ पे क्लिक करना होगा। Now thumb impression के नीचे लॉगिन के सेक्शन पे क्लिक करना होगा। देन उसके बाद यहाँ पे आधार नंबर इंटर करना होगा। कैप्चा डाल के सेंड ओटीपी पे क्लिक करना होगा। ओटीपी इंटर करके लॉगिन पे क्लिक करना होगा। उसके बाद इस तरह का इंटरफेस शो हो जाएगा। ऊपर राइट कॉर्नर में फोटो पे जैसे आप क्लिक करते हैं तो आधार का फ्रंट डिटेल्स शो हो जाएगा। फिर से क्लिक करेंगे तो आधार का बैक डिटेल्स शो हो जाएगा। पहला ऑप्शन है डाउनलोड आधार, दूसरा है ऑर्डर आधार पीवीसी कार्ड, तीसरा है एड्रेस अपडेट। तो यहाँ पे क्लिक करना होगा। रेड पॉपअप शो हो रहा है तो इसका मतलब पहले से आपने लॉगिन किया था। रिज्यूम पे क्लिक करके फिर से वहीं से यूज कर सकते हैं, अदरवाइज यहाँ से डिलीट भी कर सकते हैं। अभी हम डिलीट पे क्लिक करेंगे, पॉपअप को ओके करेंगे, ये डिलीट हो जाएगा। अब आपको एड्रेस अपडेट पे क्लिक करना होगा। अब यहाँ पे दो ऑप्शन होगा। पहले ऑप्शन पे क्लिक करना होगा अपडेट आधार ऑनलाइन, उसके बाद यहाँ पे नीचे प्रोसीड टू अपडेट आधार पे क्लिक करना होगा। अब यहाँ पे नाम को आप दो बार चेंज कर सकते हैं, डेट ऑफ बर्थ को एक बार, जेंडर को एक बार। एड्रेस में कोई भी लिमिट नहीं है तो अभी हम एड्रेस पे क्लिक करेंगे, प्रोसीड टू अपडेट आधार पे क्लिक करना होगा। यहाँ पे आधार में जो भी एड्रेस पहले से था वो शो हो जाएगा। केयर ऑफ में अगर महिला की शादी हो चुकी है तो उनके हस्बैंड का नाम रहेगा। अपना मकान नंबर यहाँ पे इंटर करिएगा, मकान नंबर नहीं पता छोड़ दीजिएगा। स्ट्रीट नेम में अपना जो है गांव का नाम डालिएगा, हिंदी में कन्वर्ट हो जाएगा, एरिया डालिएगा अपना। उसके बाद पिन कोड यहाँ पे इंटर करिएगा तो आपका स्टेट हो जाएगा। डिस्ट्रिक्ट यहाँ पे क्लिक करके अपना डिस्ट्रिक्ट जो है यहाँ पे सिलेक्ट कर लीजिएगा। उसके बाद यहाँ पे जो भी आपका विलेज होगा यहाँ पे क्लिक करेंगे तो विलेज की लिस्ट आ जाएगी, विलेज को यहाँ पे सिलेक्ट कर लेना होगा। हिंदी में ऑटो कन्वर्ट होगा तो ये गलत होगा तो उसको आप सुधार लीजिएगा गूगल टूल के माध्यम से। नीचे मैनुअल होगा, इसको रहने दीजिएगा। एड्रेस प्रूफ में यहाँ पे जो भी एड्रेस देना चाहते हैं उसको सिलेक्ट कर लीजिएगा। अभी हम डोमेसाइल देना चाहते हैं निवास, तो यहाँ पे डोमेसाइल पे क्लिक करना होगा, ओके करना होगा। उसके बाद यहाँ पे जो है इसको अपलोड डॉक्यूमेंट क्लिक करके कंटिन्यू टू अपलोड पे क्लिक करना होगा। अब यहाँ पे ब्राउजर में जहाँ भी डॉक्यूमेंट हो उसको सिलेक्ट कर लेना होगा। उसके बाद यहाँ पे फ्रेंड्स अपलोड हो जाएगा। अब यहाँ पे नेक्स्ट पे क्लिक करना होगा। जो भी अपने आपने अभी अपडेट किया वो एड्रेस यहाँ पे शो हो जाएगा। उसके बाद इसमें कोई चेंजेस करना चाहते हैं तो एडिट पे क्लिक करके चेंजेस कर सकते हैं। देखिए सब कुछ यहाँ पे सही है जो आप अपडेट करना चाहते हैं। तो यहाँ पे नीचे दोनों ऑप्शन के सेक्शन पे क्लिक करना होगा, अलाउ टू करेक्ट दोनों के ऑप्शन पे क्लिक करना होगा। क्लिक करने के बाद फ्रेंड्स यहाँ पे आपको नीचे नेक्स्ट के ऑप्शन पे क्लिक कर देना होगा। नेक्स्ट करने के बाद यहाँ पे फ्रेंड्स आपको अगर जैसे लॉग आउट हो जाता है तो फिर से वही प्रोसेस करना होगा, ओटीपी इंटर करना होगा, लॉगिन हो जाएगा। जैसे लॉगिन होने के बाद यहाँ पे नीचे आएंगे तो फिर से ड्राफ्ट का ऑप्शन शो हो जाएगा। जैसे कि पेमेंट मेरा फेल हुआ है, नीचे ड्राफ्ट के ऑप्शन पे क्लिक करेंगे। जैसे कि यहाँ पे आप देख सकते हैं पेमेंट स्टेज पे हम पहुँचे थे, फेल हो चुका था, ड्राफ्ट पे क्लिक करेंगे। नीचे यहाँ पे आपको जो है यहाँ पे ऑप्शन पे क्लिक करना होगा, आई हियर बाई कंफर्म। उसके बाद दूसरे ऑप्शन पे क्लिक करना होगा, पे यूपीआई पे, इस पर क्लिक करना होगा। अब यहाँ से जैसे कि आप यूपीआई से पेमेंट करना चाहते हैं, यूपीआई पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पे जो आपका फ़ोन पे है उस पर क्लिक करना होगा। जो भी फ़ोन पे का यूपीआई आईडी है उसको इंटर करना होगा। जैसे कि मैं यहाँ पे इंटर करना होगा कर रहा हूँ Arth City at the rate Y B L, यहाँ पे आपको उसको टिक कर लेना होगा। जैसे कि नीचे सजेशन में आ जा रहा है तो इसको आपको सिलेक्ट कर लेना होगा। सिलेक्ट करने के बाद आपको वेरीफाई पे क्लिक करना होगा।
वेरीफाई होने के बाद आपका जो नाम होगा वो यहाँ पे शो हो जाएगा। शो होने के बाद जैसे कि आप देख सकते हैं शो हो चुका है। अब यहाँ पे जैसे आप प्रोसीड करेंगे, यहाँ पे पेमेंट जब यहाँ पे आपने भेजा है वहाँ पे जैसे आप पेमेंट को एक्सेप्ट करते हैं आपका यहाँ पे पेमेंट कंप्लीट हो जाएगा। पेमेंट कंप्लीट होने के बाद यहाँ पे रिसिप्ट आ जाएगी। डाउनलोड एक्नॉलेजमेंट यहाँ पे क्लिक करके इसको जो है आप एक्नॉलेजमेंट को डाउनलोड कर लीजिएगा।